इंडिपनेंट टीवी के जो सिगनल्स हैं वो बिल्कुल आपको यहां पे 0% सो हो रहे होंगे और क्वालिटी जो है वो भी 0% सो हो रही होगी इसके बावजूद भी बहुत सारे ऐसे यूटीवर्स हैं या पिर आप कैसे सकते हो बहुत से ऐसे लोग हैं जो की आफवा फिलारहे हैं यूटीब के अंदर और वीडियो ऐसे बनाते हैं जैसे लगता है कि बिल्कुल सरी ओण इसन बनाया है कि आप किसी डिडि फ्री डिस्क के जो चैनल से हैं तो देख सकते हो अपने independent TV पर, simple बात यह सोच लो आप यह समझ लो कि जहां पर आपका strength नहीं आ रहा है, जहां पर आपकी quality नहीं आ रही मतलब कि कोई signal नहीं आ रहा है आपके TV के अंदर, मतलब कि independent TV का जो antenna है और जो setup box है और कोई signal receive नहीं कर रहा है, तो उस case में आप कैसे कि या किसी भी अलग disk का channel चला सकते हो अपने TV पर, पहली बात, दूसरी बात है कि जितने भी D2H operators होते हैं, उनका सब का जो angle होता है और receiving point और transmission point होता है, वो different होता है, मतलब सब के लिए same नहीं होता है, भली एक percent का अंतर हो, एक degree का अंतर हो, और degree और minute पर set करते हैं उसको, ज तो आप उस तरीके से भी, मतलब अलग अलग जो D2H है उनके अलग होते हैं, तो आप उस तरीके से भी अपने TV पर नहीं चला सकते हो, तिसरी बात है कि जो software यूज किया आता है, वो अलग यूज किया जितने भी आपके D2H operator है, फिर इंडिस हो, या फिर टाटाइस का ही हो या टेल हो, या फिर इंडिपेंट टीवी हो, तो इस केस में आप कोई भी दूसरे D2H का TV चनल अपने TV पर नहीं चला सकते हो, यह तीन बाते आपको बताई, लेकिन इसके बावजूद भी बहुत सारी वीडियो मैंने देखे हैं, यूट्यूब के उपर, कि ऐसे लोग बन जून से अगर चलना सुरू हो जाता है, या फिर दो जूला, जब भी चलना सुरू होता है, मैं अगर डेट कनफर्म नहीं कर सकता हूं, क्योंकि यह भरो से लाइक नहीं है, लेकिन जिस दिन से भी चलना सुरू हो, तो क्या चारते हो, आपकी आपका TV ना चले, आप अमने लोग हैं, आपको बहुत बोलते होंगे कि कैसे आपने लगवा दिया TV है, आपने घर में लोग बोलके लगवाया कि यह बहुत अच्छा है, कंपर से मह जाएगा, लेकि यह चल नहीं रहा TV, तो उस परहसानी से बचने के लिए आप YouTube पे वीडियो जब देखते हैं तो आप उनके authentication को सबसे पहले परखिए, कि कौन सा YouTuber और कौन सा जो वीडियो बनाने वाला बंदा है, जो कि आपको authenticate वीडियो दे रहा है, मतलब कि बाहर कुछ और लिखना, अंदर कुछ और देना, ऐसे लोगों से बच करहिए आप, और फिर जो गलत information देते हैं, उनको आप लिख कि आप चेंज खरके चला सकते हो, तो मैं आपको दिखाता हूँ जैसे, बहुत लोग कह रहे है, 11,090 यहाँ पर डाला है, और यहाँ आपको डाला है, 29,500 और इसको करना है आपको वर्टिकल, तो देखिए, आप यहाँ देखिए, स्ट्रेंथ में 87% सो कर रहा है, लेकिन क् 8%, 8% क्वालिटी कुछ लोग के क्वालिटी ज्यादा दिखा रहा होगा, लेकिन इसके बाद भी कुछ नहीं होने वाला है, मैं बतारों आपको, LNB पावर 2K मोड, 22K मोड, नेटवर्क सर्च, सब कुछ on है, अगर आपने LNB पावर को off कर दिया, तो आपके क्वालिटी औ रेडियो जीरो दिखा रहा है और 0% अभी सर्चिंग हुई है, इस मेगाहर्थ और इसके उपर, नेटवर्क इंफोर्मेशन नॉट डिटेक्टेड, ठीक है, यह जो है, यह मैंने जो फ्रिक्वेंसी डाली थी, यह डाली थी मैंने डीडी फ्रीजडी की, ठीक है, डीडी फ करके यहां पर USB storage है, USB PBR list है, अब जैसे no USB device लगाया है, कि USB में आप एक software दाउलोड करो, कहां से? इंटरनेट से, और software जो डाउलोड करके रन करा दो अपने TV के उपर, अरे भया, एक बाव बताओ, signal कहां से आजाएंगे, अब signals कहां से आजाएंगे आपके TV में, आप TV में उसको लगाने से चलतो जाएगा, टीवी ऐसा नहीं है, ऐसा आपका TV नहीं चलने वाला है, इसके अंदर आप छिरखाई ना करें, वही ज्यादा अच्छा रहेगा, आपके लिए छिरखानी करोगे, पर चलेगा signal आगे लगोगे, और आपके नहीं है, तो मेरी बस यही कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक है, यह मत कोशिस कीजिए, कि इसको अपने तरीके से हम ठीक कर लेंगे, और अगर टीवी बंद हो जाता है, इंडिपेंट टीवी चलता ही नहीं है, तब उस केस में आप क्या करना ना, उस केस में आप जो भी ट्राई करना हो करके, बंद करके लेकिन अभी चांसेज हैं दोस्तो, चांसेज हैं, इसके पीछे एक और मैं वीडियो बना रहा हूँ, सामने अप्लोड करूँगा, बहुत सारी बाते मैं उसके अंदर बताने वाला हूँ आपको, इस वीडियो को आप पूरा यहां तक आपने देख लिया है, तो इस वीड पसंद रिपलाई देता हूँ, तकनिकी सार 7 पर आप मैसेज कीजे मुझे, मैं आपको रिपलाई करूँगा, फॉलो कीजे वहाँ पर मुझे आप, ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं, फैस्बूक भी फॉलो कर सकते हैं, दोनों जागे तकनिकी सार के नाम से है, तो बस यह मेरा कहना है कि मैं आप लोग तक वीडियो लेकर आता हूँ, और काफी लोग मेरा वीडियो देखते हैं, तो मैं आप लोग गुमराह होने से बचाना चाहता हूँ, कि आप लोग ऐसे चीजों में ना पड़ें, जिससे कुछ फायदा होने वाला निया, टाइम वेस्ट ह और आपका हो सकता है कि जो सेटप बॉक्स है खराब हो जाए, तो कोशिस कीजिए कि आप अपना फ्रिक्वेंसी या फिर्वेस भी से जो डाउनलोड करके चलाने के लिए बोला जा रहा हो, या कोई भी चीज बोला जा रहा है कि आप चेंज कर लो, टीवी चल जागा नहीं अब ही तक मेरे जानकारी में कोई ऐसा तरीका नहीं जिससे आप चला सकते हो क्योंकि एंटिना का सिग्नल मैच करना बहुत इंपोर्टन है, दोस्तों अफ़ाओ से बचिए और कोशिस कीजिए कि इस इंफ्रमेशन को जितने भी आपके इंडिपेंड टीवी के दोस्त हैं, जिनको आप जानते हैं कि इंडिपेंड टीवी के पास हैं, उन तक ये पहुंचे ख़बर, सेर्ज करना बहुत जरूरी है, और इस वीडियो को अगर देखने के बाब को लाग कि बिल्कुत सही इंफरमेशन में जदी है, तो प्लीज लाइक कर दिए इस वीडियो को, और कम आप जो नेटवर्क सर्च एप कुछ ऐसे करके लोग करके कुछ सिस्ट्म आ रहा होगा, कुछ लोग है ऐसे, तो उस केस में अपको क्या करना है डिया- मेनीश ए मेनियू में आप जाओगए system सेटिंग्स में सिस्टम सेटिंग्स में जब जाओगे क्लिक करोगे तो इसके अंदर आता है नीचे से मास्टर रिसेट में जाओगे आप तो इसके जो पासवर्ड है वो 4x0 है 4x0 करके फैक्टरी रिसेट कर दिया आपने मतलग कि जो ओरिजनल था उस पर यह दुबारा से चला जाएगा रिबूट हो रहा है आपका सिस्टम फिर से लेखिए जा रहा है अभी रिबूटिंग चल रही है तो रिबूटिंग हो जाएगे जब एक बार तो यह अपने पुर तो देखिए दुबारा से अटो सर्च मोही पर आ गया है तो मास्टरी सेट कर लिजे मैंने तरीका बता दिया है और कोसिस कीजिए कि छड़खानी ना करें और मुझे कमेंट करके बताएगे कि आपने क्या छड़खानी कर थी और की तो क्या आया आपके उसमें क्या आपका कमेंट का वेट कर रहा हूँ और आप मुझे तकनीकी साथ सेवन पर मैसेज कीजिए मैं उसका रिपलाई जोर दूँगा थांक्यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए और अगर चैनल पर पहली बारा है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिए मेरे चैनल को और घंटी का बटन दबाना बिलकूल मत भूलिए क्योंकि इससे अच्छे तरीका क्या इंफोर्मेशन मैं आने बाई टाइम में लेक आने बालों थांक्यू सो मच दो सो वीडियो देखने के लिए